नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आउटसोर्सिंग kache karmchari से जुड़ा हुआ एक बहुत ही सुंदर लेख आज के न्यूज़पेपर में आया हुआ है, जिसमें kache karmchariयों से संबंधित जो पॉलिसी है उसको बनाने के संबंध में अफसरों के बीच क्या कुछ चल रहा है, गलियारों में क्या कुछ चर्चा है, किस पॉलिसी पर सरकार काम कर रही है और कितने कर्मचारियों को इसका लाभ मिल सकता है, किस प्रकार के कर्म, kache karmchari, चाहे वो कौशल रोजगार निगम के हों, आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट एक, पार्ट दो, सभी प्रकार की जानकारी दोस्तों इस लेख में दी गई है। आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं क्या कुछ इसमें बताया गया है। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को पता होगा बहुत जल्द ही हरियाणा में अब विधानसभा के चुनाव भी होने हैं। जी हाँ, अक्टूबर महीने में विधानसभा के चुनाव होने हैं साथियों। तो अब जो लोकल मुद्दे हैं काफ़ी हावी रहेंगे इन पर, जहां पर दोस्तों सरकार अपनी जो है सफलताएं गिनाएगी। 10 साल के कार्यकाल में दोस्तों उन्होंने क्या कुछ किया है वो गिनाएगी, जबकि विपक्ष जो है मुद्दों को उठाएगा जनता के और जो है पूछेगा सरकार से भाई आप लोगों ने क्या किया है। तो इसी के संबंध में यहाँ पर बताया गया है भाई जो कर्मचारी हैं, अगर स्थायी कर्मचारी की बात करें तो वो पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं, जबकि जो kache karmchari हैं, जी हाँ दोस्तों, जो अस्थायी कर्मचारी हैं वो मांग कर रहे हैं कि उन्हें नियमित किया जाए। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे भाई जो आ, कर्मचारी हैं, kache karmchari, वो नियमित करने की मांग लगातार सरकार से कर रहे हैं। और गलियारों में कहा जा रहा है कि अफसर जो भी स्कीम बना रहे हैं उसमें ज़्यादा अस्थायी कर्मचारियों को फ़ायदा नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, स्कीम पर काम ज़रूर चल रहा है कुछ ना कुछ, लेकिन यहाँ पर यह भी चर्चा सुनने में आ रही है कि इस स्कीम से ज़्यादा कर्मचारियों को लाभ नहीं होगा। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के प्रधान सचिव राजेश खुल्लर इस स्कीम को देख रहे हैं, जो kache karmchariयों को पक्का करने की स्कीम पर काम चल रहा है। उनकी छवि सकारात्मक अफसर की है। गलियारे में कहा जा रहा है कि उनके दफ्तर से कोई खाली हाथ नहीं लौटता है, इसलिए नियमित करने वाली पॉलिसी का दारोमदार भी उन पर है। हालांकि कुछ अफसर प्रयास करेंगे कि पॉलिसी ऐसी बना दी जाए जिससे ज़्यादा कर्मचारियों को लाभ न हो और पॉलिसी भी बन जाए, मगर यह मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और उसके प्रधान सचिव राजेश खुल्लर को देखना है कि इस नीति से कम से कम 1 लाख अस्थायी कर्मचारी नियमित होने चाहिए। तो 1 लाख के करीब जो कर्मचारी हों नियमित हो जाएं, कोई ना कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जानी चाहिए, सरकार को इस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, 1 लाख के करीब, तो तभी आगामी विधानसभा में इस पॉलिसी का कोई लाभ सरकार को मिल सकता है। कम से कम 5 साल जिन कर्मचारियों को अस्थायी तौर पर नौकरी करते हुए हो गए हैं उन्हें दोस्तों नियमित का जो है लाभ मिलना चाहिए, चाहे वे आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट 1 के तहत लगे हैं या फिर पॉलिसी पार्ट 2 के तहत लगे हैं, चाहे इन कर्मचारियों को हरियाणा कौशल रोजगार निगम में पोर्ट कर दिया गया है, मगर उनकी मूल नियुक्ति तो आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट 1 के तहत ही हुई थी। गलियारे में कहा जा रहा है कि नियमित करने वाली पॉलिसी में उन अस्थायी कर्मचारियों को भी शामिल किया जाए जिनका 100% वेतन राज्य के बजट से जा रहा है, भले ही केंद्र की स्कीम के तहत बनी सोसाइटी में काम कर रहे हैं। यानी कि कुल मिलाकर चाहे वो आ, आ, केंद्र की स्कीम में काम कर रहे हैं, लेकिन उनका बजट जो है राज्य सरकार दे रही है।
ग्रुप सी और डी के रिक्त पदों पर हरियाणा के लाखों बेरोजगार युवाओं को भर्ती का इंतजार है और गलियारे में इस पर भी चर्चा है कि दूसरा जो कार्यकाल है सरकार का, उसमें ज़्यादा भर्तियां नहीं हो पाई हैं, जबकि 2019 का जो चुनाव था उसमें इनका जो है कर्मचारियों नई भर्ती का जो है लाभ मिला था सरकार को, क्योंकि पिछले जो कार्यकाल था स्टार्टिंग का उसमें इनको जो है ज़्यादा लाभ मिला था क्योंकि ज़्यादा भर्तियाँ हुई थी, लेकिन दूसरे कार्यकाल में ज़्यादा लाभ तभी मिलेगा जब सारी की सारी भर्तियों को क्लियर कर दिया जाएगा। बता दें दोस्तों आप लोगों को प्रदेश में दो लाख से अधिक जो है खाली पद पड़े हैं। गलियारे में कहा जा रहा है कि आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट एक और पार्ट दो के तहत भर्तियों के बजाय हरियाणा कौशल रोजगार निगम बनाकर युवाओं को बेरोजगारी का जो है, युवाओं की जो बेरोजगारी है उसका फायदा उठाया जा रहा है। अब पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने घोषणा कर दी है कि कांग्रेस की सरकार बनी तो हरियाणा कौशल रोजगार निगम को भंग कर देंगे। दो लाख से ज़्यादा रिक्त पड़े सरकारी पदों पर भी भर्ती की जाएगी। अस्थायी कर्मचारी को नियमित करने के लिए जो पॉलिसी वे बनाई थी उन्होंने 2014 में, ठीक है, तो एक नीति के तहत पैंतालीस सौ अस्थायी कर्मचारियों को रेगुलर तो किया गया है, मगर 10 साल की नियुक्ति वाले अस्थायी कर्मचारियों में से एक भी रेगुलर नहीं किया गया है क्योंकि सरकार बदल गई थी। अब गलियारे में कहा जा रहा है कि वे अगर मौजूदा सरकार ऐसी रेगुलराइजेशन पॉलिसी नहीं बनाती जिसमें एक लाख से ज़्यादा अस्थायी कर्मचारी रेगुलर नहीं होंगे तो कांग्रेस की सरकार बनने पर ऐसी पॉलिसी बनाई जा सकती है जिससे जो है कर्मचारियों को लाभ मिलेगा, कच्चे कर्मचारियों को लाभ मिलेगा और जो है भविष्य में कांग्रेस को भी इसका लाभ मिलेगा। तो आप लोग देख पा रहे हैं काफ़ी कुछ जो है जिक्र तो ज़रूर है कच्चे कर्मचारियों के बारे में, काम कुछ ना कुछ तो ज़रूर चल रहा है क्योंकि सरकार को जो है आ, कोर्ट में भी जो अपना जवाब देना है, हलफनामा पहले से ही जो है सरकार जमा करवा चुकी है कोर्ट में, भाई वो स्कीम पर काम कर रहे हैं, लेकिन वो स्कीम कब आएगी, अगर आनी होगी तो दोस्तों ये समझ लीजिए इस चार महीने के अंदर अंदर कोई ना कोई अपडेट आप लोगों को ज़रूर मिल जाएगी, क्योंकि चार महीने ही हैं सरकार के पास इस पॉलिसी को फाइनल करने के लिए, कोई ना कोई नोटिफिकेशन जारी करने के लिए। बाकी जो रहेगा वो तो आप लोगों तक हम पहुंचाते ही रहते हैं समय समय पर। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग जो चैनल से जुड़ रहे सभी का बहुत बहुत आभार। आगे भी हमारे साथ ऐसे जुड़े रहिए ताकि हम आप लोगों तक जो अपडेट है वो पहुंचाते रहें आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारियों जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं साथियों हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.